Hello everyone, welcome to my channel. My name is Shweta Sharma और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बैड ब्रेथ के बारे में, जो मुंह से बैड स्मेल आती है उसके बारे में कि उसके क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं। रीजंस पता होंगे तभी आप उसका इलाज कर पाएंगे, राइट। तो उसके क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं और उसके बाद इलाज की कैसे हम ठीक कर सकते हैं, कुछ home remedies भी मैं आपको बताऊंगी, उनसे आप जो बैड स्मेल है उसकी प्रॉब्लम को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लें और उसी के साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्रॉपर मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको रीज़न जानना पड़ेगा, क्योंकि जो मुंह से बैड स्मेल है वो क्यों आ रही है, इसका क्या रीज़न हो सकता है, क्या कारण हो सकता है। तो सबसे पहला सबसे इम्पोर्टेंट जो रीज़न होता है that is poor oral hygiene, यानी कि अगर आप अपने मुंह की अच्छे से साफ़ सफाई नहीं रखेंगे, अगर रेगुलर आप ब्रश नहीं करेंगे या फिर माउथ वॉश नहीं करेंगे, या फिर अगर आप ब्रश भी कर रहे हैं पर सही तरीके से नहीं कर रहे हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या आती है कि हम मैक्सिमम लोग जो ब्रश टेक्निक है, हमारी ब्रश करने की जो तरीका है वो ही गलत है। तो यहाँ पे एक बार मैं ब्रश करने का सही तरीका बता देती हूँ। ये मैंने मॉडल लिया है आज का। जनरली आप ब्रश कैसे करते हैं, आप ज़ोर ज़ोर से ऐसे यहाँ पे, यहाँ पे किया और यहाँ पे किया, हो गया काम। पर ये बिल्कुल गलत तरीका है। सबसे पहली बात, आपको दांत जो हैं वो साफ़ करने हैं, घिसाने नहीं हैं ऐसे। और अगर आप इतनी ज़ोर ज़ोर से रब करोगे तो उससे आपका जो ये सर्वाइकल एरिया है दांतों का, आप इस फोटो में देख सकते हैं, वो ऐसा हो जाएगा। और दूसरी बात, सरफेसेस पे कौन सी गंदगी जमा होती है, सरफेसेस पे खाना नहीं लगता है, वो जो हमारी सलाइवा होती है उससे साफ़ हो जाता है। खाना बेसिकली कहाँ पे फंसता है, जो दांतों के बीच वाले पॉइंट्स होते हैं। और दूसरी बात, जो हमारा दांत होता है और उसके ऊपर के जो ये गम्स हैं उनके बीच में यहाँ पे बिल्कुल थोड़ा सा स्पेस होता है वन या टू एम एम का, तो उसमें जो है वो खाना फंस जाता है, वो आपको साफ़ करना होता है। तो आपको बेसिकली ब्रश को ऐसे सीधा नहीं पकड़ना है। यहाँ पे जो मैंने आपको बताया है वन या टू एम एम का बिल्कुल थोड़ा सा गैप होता है, उसकी तरफ आपको बेंड करना है, यानी कि 45 डिग्री एंगल पे आपको ब्रश को मोड़ना है लाइक दिस। उसके बाद आप यहाँ पे एक बार सर्कुलर मोशन करेंगे और उसके बाद नीचे की तरफ पुल कर देंगे। एक बार में दो या तीन दांत आप लेंगे, उसके बाद थोड़ा सा बेंड करेंगे, एक बार सर्कुलर मोशन और उसके बाद नीचे पुल। हर दांत में आप ऐसे ही करेंगे, थोड़ा सा मोड़ेंगे, ऐसे करेंगे, नीचे की तरफ पुल।
यहाँ पे भी मैं एक बार बता देती हूँ, आपको डायरेक्ट नहीं रखना है, थोड़ा सा आपको मोड़ना है, उसके बाद सर्कुलर मोशन और नीचे की तरफ पुल कर देना है और बिल्कुल भी आपको कहीं पे भी जोर नहीं लगाना है। तो ब्रश करने के लिए पाँच पॉइंट आपको याद रखने हैं। पहली बात, जो आपको ब्रश लेनी है वो सॉफ्ट लेनी है। उसके बाद जो तरीका होना चाहिए वो भी आपको सॉफ्टनेस के साथ ब्रशिंग करनी है, जोर ज़बरदस्ती बिल्कुल नहीं करनी है। तीसरा पॉइंट, जो तरीका होना चाहिए वो आपका ब्रश डायरेक्ट नहीं, 45 एंगल पे रखनी है। उसके बाद सर्कुलर मोशन और नीचे की तरफ पुल करना है। उसके बाद फोर्थ पॉइंट है, दांत साफ करने के बाद उसी ब्रश से आप अपने टंग यानी कि जीभ को भी साफ कीजिए और बिल्कुल हल्के हाथ से आपको साफ करनी है। उसके बाद टाइम, ये फिफ्थ पॉइंट है ब्रश से लेके जो ये मैं पाँच करा रही हूँ पॉइंट, तो फिफ्थ है टाइम। टाइम आप याद कर लीजिए, रात को सोने से पहले, यानी कि रात को सोने से पहले जब आप ब्रश करेंगे तो ब्रश करने के बाद आपको कुछ भी खाना या पीना नहीं है सोने, तो आप जब भी सोने जाएंगे तो आपको ब्रश करके सोना है। उसके बाद सुबह उठ के आप खाना खाने से पहले उठते ही बेशक आप गार्गल कर लीजिए, कुर्ला कर लीजिए, पर ब्रेकफास्ट करने के बाद आपको ब्रश करनी ही करनी है। तो ये दो टाइम जो मैंने आपको बताए हैं, इन दो टाइम तो आपको ब्रश अच्छे से करनी है। तो अभी तक हमने बात की पुअर ओरल हाइजीन की। उसके बाद सेकंड जो रीज़न हो सकता है, कारण हो सकता है मुंह से स्मेल आने का, वो होता है कैलकुलस। यानी कि अगर आपके दांतों में गंदगी जमा हो रही है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, या फिर इससे कम भी, तो आपको कोई भी होम रेमेडी या फिर कोई भी टूथपेस्ट यूज़ करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है, स्मेल आएगी ही आएगी। तो इसके लिए ट्रीटमेंट आपको क्या कराना है, सबसे पहले आपको क्लीनिंग करानी पड़ेगी, यानी कि सफाई करानी पड़ेगी। तो आप Dentist के पास जाएं और क्लीनिंग कराएं, पॉलिशिंग कराएं, और उसके बाद जो आपकी दवाइयाँ चलेंगी उससे ही कैलकुलस या फिर प्लाक का इलाज हो सकता है। तो ये जो कूड़ा कचरा जमा हो जाता है दांतों में, क्लीनिंग के बाद जब ये नहीं रहेगा तो स्मेल आनी भी बंद हो जाएगी। उसके बाद हम तीसरा रीज़न पता करते हैं, यानी कि ऐसा क्या कारण है जिसकी वजह से बैड स्मेल जो है वो आ रही है। तो तीसरा रीज़न हो सकता है फूड इम्पैक्शन, यानी कि अगर आपके दांतों में खाना फंसता है, अगर आपने ब्रश भी की है पर दांतों के बीच ऐसी जगह है जहाँ पे खाना फंसता है, तो वहाँ पे बैक्टीरिया होते हैं। यहाँ पे आप फोटो में देख भी सकते हैं। तो यहाँ पे अगर ब्रश करने के बाद भी खाना फंस जाता है तो यहाँ पे जो बैक्टीरिया होते हैं वो उस खाने को ख़राब कर देते हैं।
और इसलिए स्मेल जो है वो आती है। तो ऐसे केस में सबसे पहले आपको ब्रश जो है वो अच्छे से करनी है, वहाँ पे खाने को जमा होने नहीं देना है। उसके बाद अगर ज़्यादा स्पेस है तो फिर आपको वो Dentist के पास जाके फिल ही कराना पड़ेगा। तो उसके लिए आप Dentist के पास जाएँ और उसे फिल कराएँ। उसके बाद जो फोर्थ रीज़न हो सकता है, कारण हो सकता है, वो होता है ड्राई माउथ। अगर मुंह सूखा रहता है, पानी की कमी होती है, तो इसकी वजह से भी स्मेल आ सकती है, ये भी एक रीज़न हो सकता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, पानी आप अच्छे से पीजिए और उस पानी जो है वो ऊपर से मत पीजिए, पानी ऐसे तरीके से पीजिए ताकि पानी जो है वो दांतों की सभी सरफेसेस पे, सभी सतहों पे लगे और पूरी ओरल कैविटी उससे साफ़ होनी चाहिए। उसके बाद जो है वो पानी को निगलिए आप। तो ऐसे आपको पानी पीना है। तो ये कुछ रीजंस हो गए कि आपकी ओरल कैविटी जो है वो साफ़ नहीं है, उसमें गंदगी है, उस कारण मुंह में से गंदी स्मेल आ रही है। लेकिन कई केसेस में होता है ओरल कैविटी तो साफ़ है पर फिर भी स्मेल आती है। तो अब बात करते हैं इन कंडीशंस में कि अगर सफाई भी कर रखी है पर फिर भी अगर स्मेल आ रही है तो ऐसी क्या कंडीशंस हो सकती हैं। तो सबसे पहला रीज़न है एसिडिटी। अगर आपको कंटिन्यू एसिडिटी रहती है, गैस होती है काफ़ी समय से, तो ये भी एक रीज़न हो सकता है। इसका ट्रीटमेंट बेसिकली क्या होगा, आपको अपनी जो एसिडिटी है वो मेंटेन रखनी है, जो दवाइयाँ आप ले रहे हैं उनको कंटिन्यू रखना है। एसिडिक चीज़ें, जो खट्टी चीज़ें होती हैं, उनको आपको कम यूज़ करना है। इसके अलावा जो सेकंड रीज़न हो सकता है, कारण हो सकता है, अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो सही से काम नहीं कर रहा है, जो पाचन क्रिया है वो अच्छी नहीं है, कॉन्स्टिपेशन रहती है या फिर फ्रेश अच्छे से नहीं हो पाते हैं, तो ये एक रीज़न हो सकता है। तो जब तक आप जो खा रहे हैं वो डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा तब तक मुंह से स्मेल आने की जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं होगी। तो इसलिए इसका जो ट्रीटमेंट है वो है अपने डाइजेशन को इम्प्रूव कीजिए, पानी ज़्यादा पीजिए, उससे डाइजेशन की प्रॉब्लम ज़्यादातर ठीक हो जाती हैं। उसके अलावा फाइब्रस फूड खाइए, यानी कि ऐसा फूड जिसमें फाइबर्स ज़्यादा हों, उससे भी डाइजेशन कंट्रोल होगा। इसके अलावा एक और रीज़न हो सकता है, दवाइयाँ अगर आप लंबे समय से ले रहे हैं तो कुछ दवाइयों की वजह से हो जाता है कि अगर आप कुछ लंबे समय तक ले रहे हैं तो उनकी वजह से भी आपके मुंह से बैड स्मेल आती है। उसके अलावा प्रेगनेंसी या फिर डायबिटिक पेशेंट्स में भी ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। प्रेगनेंसी में जनरली जो गम्स की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है उसकी वजह से स्मेल ज़्यादा होती है, और डायबिटिक पेशेंट यानी कि जिनमें शुगर की बीमारी होती है उनमें भी जो गम्स की प्रॉब्लम्स होती हैं उनकी वजह से ज़्यादातर स्मेल आने लगती है। तो इन दोनों केसेस में आपको ओरल हाइजीन जो है, यानी कि मुंह की साफ़ सफाई जो है वो मेंटेन रखनी है। तो ये कुछ रीजंस हो गए कि किन की वजह से आपके मुंह से जो बैड स्मेल है वो आ सकती है। तो अब हम बात करते हैं ट्रीटमेंट की। इसमें ही हम कुछ home remedies की बात करेंगे जिनकी हेल्प से अगर आपके मुंह से बैड स्मेल आती है वो आप कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले जैसा कि मैंने आपको बताया, आपको ओरल हाइजीन अपना मेंटेन करना है, मुंह की साफ़ सफाई अच्छे से रखनी है और ब्रश की जो मैंने टेक्निक्स आपको बताई हैं उसी तरीके से आपको ब्रश करनी है और बिल्कुल सॉफ्टली करनी है, ज़ोर नहीं लगाना है। अगर गंदगी है या फिर प्लाक जमा हो रही है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, क्लीनिंग आपको करानी है, Dentist के पास जाके क्लीनिंग और पॉलिशिंग आपको करानी है। उसके बाद home remedies की अगर हम बात करें तो सबसे पहले लेमन यानी कि नींबू, आप एक गिलास में नींबू को डालेंगे और दिन में दो या तीन बार उससे गार्गल कीजिए, यानी कि कुर्ले करेंगे, उससे जो आपकी ये बैड स्मेल है वो ठीक हो जाएगी। या फिर आप एक और काम कर सकते हैं, लेमन की स्लाइस कर लीजिए, उसके टुकड़े ले लीजिए और वो आप मुंह में रख लीजिए। उसके बाद दालचीनी जो मसालों में भी यूज़ होती है, आप इसके पाउडर को पानी में उबाल लीजिए, उसके बाद पानी ठंडा करके गार्गल कीजिए, कुर्ले कीजिए या फिर दालचीनी के टुकड़े आप मुंह में रख लीजिए, उससे भी आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो कहीं ना कहीं ठीक हो जाएगी। इसके अलावा आप मुलैठी भी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से इसका पाउडर ले लीजिए, पानी में उबाल लीजिए, गार्गल कर सकते हैं या फिर इसके जो टुकड़े हैं वो आप मुंह में रखेंगे, उससे भी ये प्रॉब्लम कुछ ना कुछ ठीक हो जाएगी। इसके अलावा तुलसी के पत्ते भी आप चबा सकते हैं या फिर पत्ते उबाल के गार्गल कीजिए, कुरला कीजिए, उससे भी ठीक हो जाएगा। या फिर इसी तरह आप अजवाइन या फिर सौंफ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ माउथ वॉशेज़ आते हैं, जैसे कि क्लोरहेक्सिडिन हो गया, ये एंटी बैक्टीरियल माउथ वॉशेज़ होते हैं। तो कुछ समय के लिए अगर आप इनको यूज़ करते हैं तो उसके बाद आपकी जो स्मेल है वो धीरे-धीरे कम होती जाएगी। उसके बाद परमानेंट ट्रीटमेंट में डाइजेशन जो है वो मैंने आपको बताया, वो आपको सही रखना है। पानी अच्छे से पीजिए, जितना ज़्यादा हो सकता है उतना पीजिए और ओरल हाइजीन जो है अपना साफ़ सफाई मुंह की वो मेंटेन रखिए। तो ये कुछ बातें थी जिसकी वजह से आपकी ओरल कैविटी से बैड स्मेल जो है वो ठीक हो सकती है और इनको आपको कुछ ही दिन फॉलो करना है। अगर उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम रहती है तब आपको डॉक्टर के पास विज़िट करना है, क्योंकि जनरली कई बार क्या होता है, अगर कोई दांत काम नहीं कर रहा है तो वो धीरे-धीरे ख़राब होता जाता है, जिसकी वजह से भी जो बैड स्मेल है वो आने लगती है।
तो ऐसे कुछ एक्सेप्शनल केसेस होते हैं जिनमें आपको Dentist के पास जाना होता है, तभी डॉक्टर आपको एग्जैक्ट रीज़न जो है वो बता सकते हैं। तो यही था आज की हमारी वीडियो में। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, उसी के साथ चैनल को SUBSCRIBE भी कीजिए और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको सही से मिले। उसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप Comment Section में मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, वहाँ पे भी आप अपना डाउट पूछ सकते हैं। आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home, stay safe. Thank you and be happy.